सो हेलो और एक और वीडियो के अंदर आपका स्वागत है। फिलहाल जो ये दो चाबियाँ आप मेरे हाथ में देख पा रहे हो, ये चाबियाँ हमारी बिलोंग करती हैं इस प्रोडक्ट को। ये है आपके सामने 2024 Kia Carens, ये इसका प्रीमियम ऑप्शनल वेरिएंट है और ये पेट्रोल के अंदर है। ये आपको कॉस्ट करता है ऑलमोस्ट 11.05 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम, 11,05,000 रुपये एक्स शोरूम। ये दिल्ली फरीदाबाद का मैंने आपको प्राइस बताया। ऑन रोड कीमत की बात करें तो स्टेट टू स्टेट भी क्वेरी कर सकती है और अपना क्या डील क्या ऑफर आप ले लेते हो, ये चीज़ें डीलरशिप के ऊपर भी डिपेंड करती हैं। बाकी क्या क्या चीज़ें इस गाड़ी के अंदर आपको मिल जाती हैं और आप कह सकते हो कि सेगमेंट की काफ़ी ज़्यादा नहीं, सबसे ज़्यादा स्पेशियस 6 सीटर 7 सीटर मतलब गाड़ी है ये। और फीचर्स के मामले में भी अच्छे खासे फीचर्स आते हैं base model से ही। कुछ चीज़ें नहीं मिलती हैं base model के अंदर, बाकी प्रोफाइल काफ़ी अच्छी मिलती है base model से ही। ऐसा लगता नहीं वो वेरिएंट भी खाली खाली सा। बाकी इस प्रीमियम ऑप्शन के अंदर आपको क्या क्या मिल जाता है उसकी हम बातचीत करने वाले हैं। प्राइस आपको बता दिया, चीज़ें क्या क्या हैं वो बताते हैं। पहली चीज़ चाबी आप देख सकते हो, ये कुछ इस तरीके की यहाँ पे बढ़िया सी प्रीमियम सी की आपको देखने के लिए मिल जाती है। फ्लिप की आती है जो कि इसकी मेन की है जिसके थ्रू ये गाड़ी स्टार्ट होगी। किया मेंशन है और जो कंट्रोल्स हैं वो आपको यहाँ साइड में देखने के लिए मिलते हैं। एकदम बढ़िया शाइनी क्रोम प्लेट्स यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं आपको, मतलब पूरा क्रोम में है जितना भी आप काम देख रहे हो। यहाँ पे उसको लॉक करने के लिए बटन है, अनलॉक करने के लिए बटन है। इस बटन को होल्ड करके रखोगे तो ये गाड़ी का जो बूट है आप एक्सेस कर सकते हो। बाकी इन हैंड फील जो है, जिस तरीके का वेरिएंट है तो उस हिसाब से की काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। बाकी यहाँ पे भी सेम कंट्रोल्स आपको दूसरी चाबी पे देखने के लिए मिल जाते हैं। अभी चीज़ें क्या हैं गाड़ी के बारे में उनकी बातचीत करें तो ये आपकी स्क्रीन पे मैंने यहाँ शो कर दी है इसके डायमेंशंस देख लेना, लेंथ विड्थ हाइट क्या है गाड़ी की। बाकी इस गाड़ी के ऊपर आपका कौन सा कलर फेवरेट है वो मुझे आप बताना कमेंट्स में। बाकी फ्रंट में यहाँ पे स्टार्ट करें तो ये जस्ट एक डिज़ाइन एलिमेंट है, ये इसके DRLs वगैरह नहीं है, ये कुछ इस तरीके से ही मिलेंगे इस यूनिट को कंप्लीट करने के लिए। ये फ्रंट का जितना भी पार्ट है ये ग्लॉसी पैनल के थ्रू कनेक्टेड है। यहाँ पे एक सिल्वर स्ट्रिप आपको मिल जाती है, एक सिंगल बल्ब हेलोजन सेटअप यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है लो बीम हाई बीम के लिए। इंडिकेटर पे आपको हेलोजन बेस ही मिलेगा। फ्रंट में कोई पार्किंग सेंसर्स नहीं आता है, ना ही यहाँ पे अपने फॉग लैम्प्स वगैरह जो हैं वो आते हैं। आपने देखा होगा कैरेंस के टॉप मॉडल के अंदर यहाँ पे जो LED वाले फॉग लैम्प्स है वो आपको देखने के लिए मिलते हैं, बट इसके अंदर वो चीज़ नहीं है। ये एक बढ़िया सा सिल्वर एक लिप आपको मिल जाता है, पूरा जो माउथ बनाता है यहाँ पे बढ़िया तरीके से। और ये जितना एरिया आप सामने से देख रहे हो सब कुछ यहाँ पे एयर इनटेक के लिए ये नंबर प्लेट आएगी यहाँ पे, किया यहाँ पे मेंशन है। और साइड में क्लैडिंग वगैरह का रेशियो आप देखोगे, गाड़ी का साइज़ जो है काफ़ी बड़ा, रोड पे मतलब ऐसा नॉर्मल सी लगती है देखने में, बट जब पास आके देखोगे तो काफ़ी बढ़िया साइज़ में, वो आपको इसकी डायमेंशन से ही पता चल जाएगा। क्लैडिंग की बात कर लेते हैं तो क्लैडिंग का रेशियो गाड़ी के ऊपर काफ़ी शानदार है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जिस तरीके से दिया गया है, जितना दिया गया है, लाइंस वगैरह जो है वो क्लियर है, तो वो भी एक अच्छी चीज़ लगती है देखने में। टायर्स की बातचीत हम करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो जेके के टायर्स हैं। First of all tyre section का जो है वो आपको मिलता है 195 65 R15, 15 inch के स्टील व्हील आएंगे और ये व्हील कैप इसके साथ कुछ इस तरीके के आपको देखने को मिलता है। ये कोई एक्सेसरीज का पार्ट नहीं है।
आगे और पीछे आपको डिस्क ब्रेक ही देखने के लिए मिलती है। और इस गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस की बातचीत करें तो ये आपको ऑफर करती है 195 mm की बहुत ही बढ़िया सी ग्राउंड क्लियरेंस भी। और फेंडर क्लीन है, इंडिकेटर्स ORVM पे आ जाते हैं, बॉडी कलर ORVMs हैं, ये पिलर जो हैं ग्लॉसी ब्लैक हैं, रूफ रेल्स नहीं आती हैं, प्लेन विंडोज़ हैं, ये पिलर मैट ब्लैक दिए हुए हैं और काफ़ी बड़े बड़े से डोर पैनल हैं। ओवरऑल अगर आपको एक प्रैक्टिकल 6 सीटर या 7 सीटर चाहिए कम बजट के अंदर जो रिलायबल हो, तो ये गाड़ी आप डेफिनेटली प्लान कर सकते हो, जिसमें आपको फीचर्स भी अच्छे खासे मिल जाते हैं। ऊपर की साइड हम देखें तो यहाँ पे शार्क फिन एंटीना आपको मिल जाता है, स्पॉइलर है बढ़िया, यहाँ पे स्टॉप लैम्प है, डिफॉगर वाइपर नहीं है, ये ग्लॉसी ट्रिम्स यहाँ पे मिल जाती हैं और बढ़िया से कनेक्टेड टेल लैम्प्स मिलते हैं। ये कनेक्टेड जलते नहीं हैं, बाकी कनेक्टेड हैं, देखने में अच्छे लगते हैं। ये कुछ इस तरीके का यहाँ पे सेटअप देखने के लिए मिलता है। किया मेंशन है, कैरेंस यहाँ पे मेंशन है, वेरिएंट का कोई नाम यहाँ पे नहीं आता है। नीचे का जो पार्ट आप देख रहे हो बम्पर पे, मेजोरिटी पार्ट जो है बम्पर का वो मैट ब्लैक है, रिफ्लेक्टर्स हैं, 4 पार्किंग सेंसर्स हैं, कैमरा की प्लेसमेंट यहाँ पे दी हुई है और जो स्पेयर व्हील है वो आएगा गाड़ी के नीचे ही। बूट की भी हम बात करें तो यहाँ पे ये मैग्नेटिक बटन आपको मिल जाती है, जिसे प्रेस करोगे तो बूट आप अपना एक्सेस कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे बूट स्पेस की हम बात करें तो अगर आपकी सीट कुछ इस तरीके से यूज़ में है तो यहाँ पे जो आपको स्पेस मिलती है सीट्स को यूज़ में लेने के बाद वो मिलती है 216 लीटर्स की, 216 लीटर्स की यहाँ पे स्पेस आपको मिल जाती है। बाकी अगर ये सीट आप यूज़ नहीं कर रहे तो ये सीट आप पूरा आगे की तरफ फोल्ड कर सकते हो, जिससे आपकी जो बूट स्पेस है वो एक्सटेंड हो जाएगी और ये ऑलमोस्ट 400 लीटर प्लस चली जाती है। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से आप इस वाले एरिया को यूज़ कर सकते हो और काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल थर्ड रो इस गाड़ी की आपको देखने के लिए मिलती है। ये चीज़ आप बेशक से एक्सपीरियंस करके देखना, आपको समझ आ जाएगी। यहाँ पे एडजस्टेड हेडरेस्ट है, 50-50 का ऑप्शन यहाँ पे है, टाइप सी पोर्ट यहाँ दिया हुआ है, आप देख सकते हो थर्ड रो में, इधर भी उधर भी अपने कप होल्डर्स दोनों साइड मिल जाते हैं। Roof mounted AC vents third row के लिए, डेडिकेटेड रीडिंग लैंप आपको मिल जाता है थर्ड रो के लिए, बढ़िया सा ग्लास एरिया मिल जाता है। डुअल टोन इंटीरियर है तो आप देख सकते हो अच्छे तरीके से एक बढ़िया लेयर बनती है, नीचे ब्लैक ऊपर बेज, तो सही है सारी चीज़ें ओवरऑल। और अभी चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर में। इंटीरियर में क्या क्या चीज़ें हैं उनकी हम बातचीत करते हैं। अगर आपको एक बजट में कुछ ऐसा प्रोडक्ट चाहिए कि रिलायबल हो और चीज़ों के मामले में आपको ऐसा खाली खाली सा फील ना कराए, तो वो भी ये वेरिएंट आपका फील फुल कर देगा। क्या है चीज़ें वो आपको दिखाता हूँ। डोर पैनल्स, पहली चीज़ काफ़ी हैवी डोर पैनल्स हैं और जो ओवरऑल थीम है वो बेज एंड ब्लैक के साथ, और कहीं कहीं पे आप देखोगे तो ये थोड़ा डार्क ब्लू जो टोन है वो भी दी हुई है। तो मतलब मल्टीपल कलर्स हैं यहाँ पे जो मतलब केबिन के जो ओवरऑल एक्सपीरियंस को थोड़ा सा और एनहेंस कर देते हैं, आपको खाली खाली सा नहीं लगेगा। बाकी डोर पैनल की बात करें तो यहाँ पे सिल्वर ट्रिम है, ये ब्लू टेक्सचर है, सिल्वर डोर लिवर है, ये बेज है पूरा, चारों पार विंडोज़ हैं, विंडोज़ के लॉक, डोर्स के लॉक, ORVMs के electrical control, speaker, bottle holder, umbrella holder, सब कुछ मिलता है। मतलब जो एक डोर पैनल पे चीज़ें होनी चाहिए वो सब यहाँ पे। सीट्स की बात करें तो यहाँ पे लेदर सीट्स आपको मिलती हैं, अगेन बढ़िया चीज़। यहाँ पे 6 वे मैनुअल एडजस्टमेंट का आपको ऑप्शन मिल जाता है ड्राइवर सीट पे। एयरबैग के यहाँ पे टैग आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे आइडियल स्टार्ट स्टॉप वाली बटन है, ट्रैक्शन कंट्रोल की बटन है, लाइट लेवलिंग डायल है, नीचे से 3 पैडल्स हैं, बोनट खोलने का लेवर, डेड पैडल की प्लेसमेंट, और यहाँ से खुलेगा फ्यूल लिड। तो सारी चीज़ें अच्छे तरीके से यहाँ पे दी गई हैं। और अभी स्पेस आपको दिखाता हूँ तो आपको मज़ा आ जाएगा। पहली चीज़ थर्ड जो है वो काफ़ी अच्छी आती है। और सीट को थोड़ा सा पीछे कर लेते हैं। और ये हैं कुछ इस तरीके से चीज़ें, ये देखो, मतलब जो फर्स्ट इम्प्रेशन रहेगा आपका, या फिर कोई भी गाड़ी के अंदर बैठता है तो उसको ऐसा लगेगा नहीं कि मतलब कुछ खाली है गाड़ी के अंदर, कुछ ऐसा फील आया नहीं कि हाँ भी इतना पैसा डाला है तो वो चीज़ फील नहीं हुई। कंफर्टेबल है, देखने में अच्छी लगती है, लेयर्स जो हैं वो अच्छे तरीके से दी हुई हैं, और जिस तरीके की फिट एंड फिनिश है गाड़ी की वो ओवरऑल काफ़ी अच्छी लगती है देखने में। अब ये चीज़ें मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। तो ये कुछ इस तरीके की यहाँ पे फ्लिप की आती है, ये कुछ इस तरीके से, और ये डलेगी यहाँ से, जैसे मैं इसे एक बार ऑन कर दूंगा स्टीयरिंग व्हील जो है अनलॉक हो जाता है और इंस्टेंटली यहाँ पे ये अपना इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑन हो जाता है। किया लिख के आ जाता है, ये ऑन नहीं हो उससे पहले मतलब गाने वाने प्ले हो जाते हैं इसके अंदर, तो बहुत फास्ट है ये। सेकंड टाइम जब चाबी को मैं ऑन कर देता हूँ यहाँ पे, तो ये यहाँ पे ऑन हो जाता है क्लस्टर आपका। ये डिजिटल आपको देखने के लिए मिलता है यहाँ पे। और एक सेकेंड इसको बंद ही कर देते हैं इसी को, हाँ जी, ये डिजिटल आपको देखने के लिए मिलता है। और आप देख सकते हो जो नंबरिंग है इसकी, जिस तरीके से कलर टोन इसकी दी गई है, इन्फॉर्मेशन कुछ इस तरीके से दी गई कि आपको ईजी रहेगा रीड करना और आराम से आपको समझ में भी आ जाएगा सब कुछ कि एक्चुअल में चल क्या रहा है गाड़ी के बारे में। ऐसा नहीं है कंफ्यूजिंग नहीं है कुछ भी। यहाँ पे नंबरिंग के थ्रू आपको स्पीड दिखती रहेगी और यहाँ पे RPMs दिखते रहेंगे। बीच में MID है जहाँ पे गाड़ी से रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन है वो सब आपको देखने के लिए मिलती रहेंगी। और यहाँ पे फ्यूल, इधर साइड टेम्परेचर वगैरह, तो ये चीज़ें हैं। बाकी यहाँ पे वाइपर्स के कंट्रोल है, यहाँ पे हेडलैम्प्स और इंडिकेटर्स के कंट्रोल है। स्टीयरिंग व्हील की बातचीत करें तो राउंड स्टीयरिंग व्हील है। यहाँ पे मीडिया के कंट्रोल्स हैं, इधर इस MID के कंट्रोल्स हैं, एयरबैग के यहाँ पे भी टैग आपको मिलते हैं। किया मेंशन है, थोड़ी सिल्वर हाईलाइट है। एडजस्टमेंट की इसकी बात करें तो टिल्ट एंड टिल्ट का ही सिर्फ आपको ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। तो ये यहाँ की बातचीत थी। अभी ऊपर दिखाता हूँ आपको हेडलाइनर वगैरह जो है तो थोड़ा लाइटर शेड में है, तो बढ़िया बैलेंस रहती हैं चीज़ें। और पीछे तक आप देखो तो रूफ माउंटेड AC vents आपको दिए गए हैं। बाकी यहाँ पे वैनिटी मिरर है काफ़ी बड़ा सा, एयरबैग की यहाँ पे आपको बैजिंग मिल जाती है। येलो कलर की रीडिंग लाइट कुछ इस तरीके की मिलती है, काफ़ी ब्राइट। यहाँ पे सीट बेल्ट रिमाइंडर जो है वो आपको दिखेगा। और यहाँ पे सनग्लास होल्डर की प्लेसमेंट आपको दी गई है। और यहाँ पे मैनुअल डिमिंग IRVM practical सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती हैं। बेसिकली ये मैं कहना चाह रहा हूँ। यहाँ पे टिकट होल्डर भी आपको दिया गया है। अभी डैशबोर्ड की बातचीत करें तो जिस तरीके से टिल्ट है ये, उस तरीके से काफ़ी ज़्यादा मतलब स्मूथ सी लगती हैं चीज़ें देखने में। यहाँ पे अपना इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो कि एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ आएगा। ये फिजिकल नॉब्स आपको मिल जाते हैं थोड़ा और प्रैक्टिकल यूज़ के लिए। बाकी यहाँ पे हैज़र्ड लाइट की बटन है, एसी वेंट्स अच्छे तरीके से मर्ज किए गए हैं। यहाँ पे एसी की जो यूनिट है उसके कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं। नीचे यहाँ पे यूएसबी पोर्ट है, एक 12 का चार्जिंग सॉकेट है, एक टाइप सी पोर्ट है, हिल डिसेंट कंट्रोल तक यहाँ पे आपको मिल जाता है। स्पेस यहाँ मिल जाती है अच्छी खासी। 6 स्पीड का मैनुअल गियर लीवर कुछ इस तरीके का मिलता है। कप होल्डर्स हैं, हैंड ब्रेक ब्लैक टिप के साथ, आर्म रेस्ट है जिसे आप यूज़ कर सकते हो। और ये ट्रे जो है रिमूव हो जाती है तो और उसको थोड़ा एक्सटेंड आप कर सकते हो और ये कुछ इस तरीके से बंद हो जाएगा। बाकी यहाँ की बातचीत करें तो ये आप देख सकते हो अच्छी खासी डीप स्टोरेज मिलती है ग्लो बॉक्स के अंदर भी, मतलब पेपर वर्क से हटके थोड़ा बहुत सामान आप रखना चाहो तो वो भी आप रख सकते हो। चीज़ों के अंदर वेट अच्छा है और फील अच्छा देती हैं ये। बाकी ये थी सारी चीज़ें, यहाँ से कुछ रह जाए तो प्लीज़ पूछना कमेंट्स में। अभी इसकी सेकंड रो आपको दिखाता हूँ कि पीछे क्या स्पेस मिलती है, क्या कंफर्ट और किस तरीके से चीज़ें। यहाँ से कुछ रह जाए तो प्लीज़ पूछना कमेंट्स में। अभी चलते हैं गाड़ी की सेकंड रो पे और यहाँ पे क्या चीज़ें उनकी बातचीत करें तो पहली चीज़ ये डोर पैनल जो है काफ़ी ज़्यादा मैसिव है भाई, बहुत बड़ा डोर पैनल है। मतलब वीडियो में तो छोटा सा ही लगता है बट एक्चुअल लाइफ में जब खोलोगे तो काफ़ी बड़ा डोर पैनल है। यहाँ पे कर्टन आपको मिल जाते हैं, बहुत ही शानदार चीज़ जो कि सही लगती है मुझे, और कंपनी से मिल जाते हैं वो एक अलग चीज़ है, फिर मज़ा ही आ जाता है देख के चीज़ें। और यहाँ पे भी सेम ट्रिम से आप देखोगे तो ब्लैक एंड थोड़ा ये बेज का कॉम्बिनेशन है, ब्लू जो टेक्सचर वो यहाँ पे भी है, सिल्वर सिल्वर अगेन। यहाँ पे power window control, speaker, bottle holder, ये सारी चीज़ें हैं। लेदर सीट्स हैं और लेदर वर्क आप देखो इनका कितने ही अच्छे तरीके से यहाँ पे जो स्टिचिंग वगैरह है वो की गई है। और थोड़ा सा ये जो पार्ट है आपको बाहर निकलते हुए नज़र आएगा, थोड़ा आपके थाई रूम को एक्स्ट्रा सपोर्ट देने के लिए। एडजस्टेड हेडरेस्ट यहाँ पे भी हैं, 1 2 3 4 5 6 एडजस्टेड हेडरेस्ट हैं। स्टार्टिंग में दिखा देता हूँ, कई बार भूल जाता हूँ मैं। 1 2 3 और यहाँ पे 3 ही ग्रैब हैंडल्स हैं। रूफ माउंटेड एसी वेंट्स हैं, एक्स्ट्रा रीडिंग लैंप्स यहाँ पे दिए गए हैं, कर्टन्स दोनों ही साइड दिए गए हैं। अभी चलते हैं अंदर, अंदर की बातचीत करते हैं तो जी ये लो, ये लगा लेता हूँ एक सेकेंड। और ये सीट जो है एडजस्ट हो जानी चाहिए पीछे की साइड। जी हाँ, ये पीछे की साइड रिक्लाइन हो जाती है बड़े अच्छे तरीके से, यहाँ से कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो, बढ़िया। तो ये आप अपनी कंफर्टेबल पोजीशन पे कर सकते हो अगर यहाँ पीछे बैठ कर कोई नहीं जा रहा है तो। कर्टन है, बढ़िया प्राइवेसी रहती है, मतलब आप देख लो आगे फिर भी लाइट आ रही है, पीछे मैं कुछ इस तरीके से बैठा हूँ कि हाँ मैं अपनी पर्सनल स्पेस के अंदर हूँ। सो ये एक चीज़ अच्छी है यहाँ पे। बाकी आगे वाली सीट मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्टेड है और ये भी आगे पीछे जो है स्लाइड हो जाती है, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से, तो ये एडजस्ट कर सकते हो आप। यहाँ पे लेग रूम आप देख सकते हो, थाई रूम में तो कोई इशू ही नहीं है क्योंकि ये एक्सटेंड की हुई है आगे की तरफ। और यहाँ पे हेड रूम भी आप देख लो कितना है मेरे पास, मैं आराम से यहाँ पे बैठा हुआ हूँ। रेयर एसी वेंट्स के जो कंट्रोल्स हैं वो आपको यहाँ दिए गए हैं एयर फ्लो के लिए। यहाँ पे दो टाइप सी पोर्ट्स दिए गए हैं, यहाँ पे स्पेस है, यहाँ स्पेस है, यहाँ स्पेस है, मैगजीन होल्डर्स हैं।
बेसिकली। और यहाँ पे काफ़ी ब्राइट सी येलो लाइट मिल जाती है, पीछे भी येलो लाइट मिल जाती है, तो ये बढ़िया केबिन के अंदर ब्राइटनेस रहेगी आपके। तो ये हैं सारी चीज़ें। और पीछे से एक बार देख लो आप, कुछ इस तरीके से दिखती हैं ट्रिम्स एंड डैशबोर्ड का व्यू बढ़िया है एकदम। अभी इसका इंजन भी आपको दिखाता हूँ जो इस गाड़ी को थोड़ा रिलायबल बना देता है। डीजल के अंदर तो देखो तोड़ नहीं है जिस इंजन के साथ ही आती है, पेट्रोल के अंदर भी जो इंजन है काफ़ी ज़्यादा रिफाइन है और काफ़ी रिलायबल है, उस पर भी आप मतलब ऐसे डाउट ज़्यादा कर नहीं सकते, आराम से चलता है, कोई दिक्कत वाली बात उसमें नहीं है। दिखता कैसा है वो और पावर फिगर्स क्या है उसकी, वो आपको एक बार में चेकआउट करा देता हूँ। बाकी यहाँ से कुछ रह जाए तो प्लीज़ पूछना कॉमेंट्स में। सो बात करें गाड़ी के इंजन बे के बारे में, पहली चीज़ यहाँ पे कोई इंसुलेशन पैडिंग वगैरह नहीं है, बाकी उसकी ऐसी कोई ज़रूरत आपको फील होगी नहीं क्योंकि इंजन जो है काफ़ी ज़्यादा रिफाइन है अपने आप में। 1.5 लीटर्स का 4 cylinder naturally aspirated petrol engine आपको मिलता है यहाँ पे, जो कि आपको डेवलप करके देता है ऑलमोस्ट 113 bhp, 144 Nm का टॉर्क, 45 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी गाड़ी अपने साथ कैरी करती है, जिससे आप मान के चलो 14 से 16 के आसपास की माइलेज निकाल देगी। क्योंकि 7 सीटर कॉन्फ़िगरेशन के साथ है तो ऑब्वियसली वेट बढ़ेगा और लोग बैठ के जाएंगे तो थोड़ा इकोनॉमी फर्क उसे पड़ेगा ही पड़ेगा। बाकी काफ़ी रिलैक्स होकर चलती है, उसमें कोई दो राय नहीं है। बाकी ये है इंजन पे, एक सेकंड को कर लेते हैं बंद और फिर मिलते हैं फटाफट से। तो ये थे आपके सामने 2024 Kia Carens premium optional और मेरे हिसाब से काफ़ी किफ़ायती सा वेरिएंट है। अगर प्राइस पॉइंट के हिसाब से फीचर्स वगैरह को सबको मतलब मिला जुला के देखा जाए तो ये कुछ इस तरीके का वेरिएंट है कि आप ये गाड़ी लो, पेट्रोल डलवाओ और चलाओ। सीट कवर्स तक आपको डलवाने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसके अंदर लेदर सीट्स आती ही हैं। इंफोटेनमेंट सिस्टम है, सेंट्रल लॉकिंग है, बाकी सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। आगे से पीछे तक सारी कंप्लीट चीज़ें अपने साथ कैरी करता है ये वाला वेरिएंट। आपके क्या ओपिनियन है इसके बारे में मुझे बताना कमेंट्स में। बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।